हेलो एवरीवन, वीडियो में हम बात करेंगे Trading Kya Hoti Hai. तो Trading का सीधा मतलब होता है व्यापार, यानी कि शेयरों को खरीदना और बेचना ही यहाँ पे Trading है। अब आप बोलोगे इन्वेस्टिंग में भी ऐसा ही है, उसमें भी हम शेयर खरीदते हैं और बेचते हैं, लेकिन इन्वेस्टिंग में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि इन्वेस्टिंग में शेयर हम लॉन्ग टाइम के लिए खरीदते हैं, जबकि Trading में हम शेयर को उसी दिन बेच देते हैं या एक दो दिन के अंदर यहाँ पे शेयर को बेच देते हैं। इन्वेस्टिंग से पहले हम शेयर का पूरा एनालिसिस करते हैं, उसके प्रॉफिट लॉस सब देखते हैं, जबकि Trading में सिर्फ प्राइस का मूवमेंट देखते हैं। इन्वेस्टिंग में जो रिस्क है वो काफ़ी कम होता है, जबकि Trading में रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। इन्वेस्टिंग करने से पहले हम शेयर का फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं और Trading से पहले टेक्निकल एनालिसिस। अब फंडामेंटल एनालिसिस क्या होता है? फंडामेंटल एनालिसिस में हम कंपनी का प्रॉफिट लॉस, रिजर्व, प्रमोटर सब कुछ यहाँ पे intrinsic value, book value, R O E, P E सब कुछ यहाँ पे चेक करते हैं। जबकि टेक्निकल एनालिसिस यहाँ पे क्या होता है? टेक्निकल एनालिसिस में हम सिर्फ यहाँ पे स्टॉक का चार्ट देखते हैं और उसमें अलग-अलग इंडिकेटर यूज करते हैं, जिससे यहाँ पे हमारा प्रॉफिट है वो अच्छा खासा हो सके, और हम उसी दिन चार्ट का मूवमेंट देख के उस शेयर को यहाँ पे बेच देते हैं। तो यहाँ पे शेयर को उसी दिन या आने वाले कुछ दिनों के अंदर ही खरीद के बेचना, और वो भी सिर्फ चार्ट बेसिस पे, तो उसे हम यहाँ पे Trading कहते हैं। I hope video आपको पसंद आया होगा। Thank you, keep supporting.